Hello friends, mutual funds में रेगुलर invest करके SIP के थ्रू बाद में आप उससे SWP के थ्रू रेगुलर इनकम भी ले सकते हैं, ये तो हमें पता ही है। अब मान लीजिए आप 10-15 साल लगातार SIP में invest कर रहे हैं Mutual Funds की और आपका एक पोर्टफोलियो बन गया है, कॉर्पस बन गया है Mutual Funds में, जिससे आप रेगुलर पे आउट्स ले रहे हैं SWP के थ्रू। तो अब जब आप SWP के थ्रू पे आउट्स लेंगे तो उस पर आपको कितना TAX पे करना होगा, कैसे आपको TAX लगेगा, वही आज की इस Video में हम देखेंगे एक Excel sheet के थ्रू। तो दोस्तों यही एक क्वेरी भी थी हमारे एक व्यूअर की, तो चलिए Excel sheet पे मैं ले चलता हूं और देखते हैं किस टाइप से हमें TAX उस पर देना पड़ेगा। फ्रेंड्स, मान लीजिए आज से 15 साल पहले आपने 20,000 पर मंथ की SIP करी HDFC flexi cap fund के ग्रोथ ऑप्शन में। अब 15 सालों में आपने 20,000 पर मंथ करके invest किया। अब इस शीट में आप देख सकते हैं कि फर्स्ट मंथ ऑनवर्ड्स पूरा कैश फ्लो दिया हुआ है, किस मंथ में आपको कितने यूनिट्स एलोकेट किए गए और क्या उसकी मार्केट वैल्यू थी। तो हम इसमें एंड में देख लेते हैं कि हमारा 15 सालों में क्या कॉर्पस बना। 20,000 महीना invest करके, 20,000 महीना invest करके हमारा कॉर्पस बन गया 1 करोड़ 37 लाख का। तो 1 करोड़ 37 लाख का ये कॉर्पस बन गया, जिससे हम मान लेते हैं कि हम 60,000 पर मंथ का पे आउट लेंगे। तो किस टाइप से हमें TAX पे करना पड़ेगा उस पर वो हम देख लेते हैं। उसके लिए मैंने एक टेबल बनाई है यहाँ पे, लगभग 12 महीने का हम एक एग्जाम्पल लेंगे। 12 महीने में हम 60,000 पर मंथ का पे आउट ले रहे हैं हर महीने। तो हम जो NAV थी, प्राइस पर यूनिट था लास्ट में फ्लेक्सी कैप फंड का, वो था 1593। तो अब मैंने यहाँ एज्यूम कर लिया है कि NAV जो है वो पहले महीने में 1600, अगले महीने में 1610, तीसरे महीने में 1590, इस तरीके से मैंने अलग अलग NAVs यहाँ पे ले ली हैं जो HDFC flexi cap fund की इन 12 महीने में होगी, ये एज्यूम मैंने किया है। अब जब हमें 60,000 का पे आउट लेना है और NAV 1600 है, तो हमें कितने यूनिट सोल्ड करने पड़ेंगे, कितने यूनिट्स बेचने पड़ेंगे SWP पे आउट लेने के लिए। बेसिकली Mutual Fund से जब हम पैसा निकालते हैं तो वो यूनिट सेल करके ही हमें मिलता है। अब जब पहली बार हम 60,000 का पे आउट लेंगे और 1600 की NAV है, तो सिंपली यहाँ पे हम 60,000 को डिवाइड कर देंगे 1600 से, तो हमको टोटल 38 यूनिट सेल करने पड़ेंगे और हमें 60,000 का पे आउट मिल जाएगा। इस तरीके से इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करके मैंने हर सेल में 12 महीने का देख लिया है कि कितने कितने यूनिट्स हमें सेल करने पड़ेंगे। पहले महीने देखिए 1600 की NAV है तो 38 यूनिट सेल हो जाएंगे। दूसरे महीने 1610 की NAV है तो 37 यूनिट सेल होंगे, क्योंकि NAV बढ़ गया है, रेट बढ़ गया है तो कम यूनिट सेल करने पड़ेंगे। अब देखो एक महीने में 1550 रुपये की NAV है तो उस महीने में हमें थोड़े ज़्यादा यूनिट सेल करने पड़ेंगे। ये वैसे तो पॉइंट्स में आएगा, लेकिन मैंने यहाँ पे इसके डेसिमल प्लेसेस कम कर दिए हैं तो ताकि हमारे को ज़्यादा कंफ्यूजन ना हो। कितने यूनिट्स हम सेल करेंगे 60,000 पर मंथ लेने के लिए, वो तो हमने इस टेबल से देख ही लिया कितने यूनिट्स हम बेच रहे हैं। अब हमें देखना पड़ेगा जब हम यूनिट्स बेच रहे हैं, पहले महीने 38 यूनिट्स हम सेल कर रहे हैं, तो हमने वो परचेस किस प्राइस पे करे थे, उसके लिए आप इस टेबल पे जाके देख सकते हो। देखो पहली बार जब हमने 20,000 invest किया था, 20,000 invest किया था तो हमें 163 यूनिट्स एलोकेट किए गए थे। अब ये मैंने टेबल को यहीं पे कॉपी नीचे कॉपी कर लिया है ताकि हम यहीं से इसको देख सके। ये देखिए पहली बार जब हमने 20,000 invest किया था तो 122 की एनएवी थी और हमें 163.9 यूनिट्स एलोकेट किए गए थे। अब जब ये 163.9 यूनिट्स हमें एलोकेट किए गए, उसमें से हम कितने सेल कर रहे हैं, 38। तो अब पहली बार हमने 38 यूनिट सेल करे, किस एनएवी पे करे, 122, वो कि यहाँ से आ गया। अब जब सेकंड टाइम हमने 37 यूनिट सेल करे हैं अपने 60,000 का विड्रॉल करने के लिए, तो वो भी किस एनएवी पे हमने सेल किया है, 122, क्योंकि हमारे पास पहली बार invest करते ही 163.9 यूनिट्स आ गए थे। तो इस तरीके से ये जो पहले चार हमारे विड्रॉल हैं, 38 यूनिट्स, 37 यूनिट्स, 38 यूनिट्स, 39 यूनिट्स, वो सारे एनएवी एक सौ बाईस रुपए की एनएवी पे सेल किए गए हैं। अब अगर इसका कैपिटल गेन निकालना हो कैसे निकलेगा वो देख लेते हैं। दोस्तों कैपिटल गेन निकालने के लिए हमें देखना पड़ेगा कि करंट एनएवी कितनी है, उसको हम माइनस करेंगे परचेज एनएवी से, मल्टीप्लाई करेंगे कितने यूनिट्स हम सेल कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे मैंने आ, सिंपली क्या किया है कि 1600 को माइनस किया है 122 से और उसके बाद मल्टीप्लाई किया है 38 यूनिट से। मैं दोबारा आपको करके दिखाता हूँ। फॉर्मूला लगाया है 1600 करंट एनएवी है, उसको माइनस किया है जिस परचेज एनएवी से 122 मल्टीप्लाइड बाय 38 यूनिट्स, यानी 38 यूनिट्स हमने सेल किए तो कैपिटल गेन आ गया 55,425। इस तरीके से इसे ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया पहले तीन बारी, तो लगातार तीन महीने का कैप, अगले तीन चार महीने का भी कैपिटल गेन आ गया। फ्रेंड्स फिफ्थ मंथ में हम देखेंगे कैसे कैपिटल गेन कैलकुलेट होएगा। अब फिफ्थ मंथ में 37 यूनिट सेल किए गए हैं। अब इसमें से कुछ यूनिट्स हमने 122 की एनएवी पे परचेज करे थे और कुछ 162 की एनएवी पे परचेज करे हैं। तो पहले देख लेते हैं कि हमने 122 की एनएवी पे कितने यूनिट्स परचेज करे। तो यहाँ पे लिख लेते हैं 122 एनएवी। अब कितने यूनिट्स परचेज करे वो कैसे पता लगेगा। टोटल जब पहली बार हमने बीस हजार रुपए invest करे थे तो हमें 163.9 यूनिट्स एलोकेट किए गए थे, उसमें से 38 यूनिट्स हमने पहले महीने सेल करे, 37 यूनिट्स सेकेंड मंथ में सेल करे, 38 यूनिट्स अगेन सेल करे थर्ड मंथ में और 34, 39 यूनिट सेल करे फोर्थ मंथ में। तो टोटल जो हमने 122 की एनएवी में परचेज करे थे यूनिट्स वो 12.7 यूनिट्स और हैं जो हमने परचेज करे थे अपना आ, 122 की एनएवी में। अब हमने यहाँ पे ये लिख लिया। अब देखेंगे कि बाकी जो यूनिट्स हैं वो कितने बचे। 37 में से 12.7 यूनिट्स तो हमने देख लिया कि 122 की एनएवी पे सेल हुए हैं, तो बाकी यहाँ पे 24.3 यूनिट्स जो हैं वो सेल हुए हैं अपना 162 की एनएवी पे। तो 162 की एनएवी पे अपना सेल हुए हैं 24.3 यूनिट। चलिए फिफ्थ मंथ का निकालते हैं आप कैपिटल गेन। उसके लिए यहाँ पे पहले हम देखेंगे यूनिट्स जो थे हमारे 12.7 वो सेल हुए हैं 122 की एनएवी पे। तो कैपिटल गेन इस महीने का हम निकाल रहे हैं। उसके लिए देखिए यहाँ पे हम पहले selling price 1620 minus purchase price 122 multiply by number of units 12.7, इसको करा तो हमारा कैपिटल गेन आ गया 19,000। इसको थोड़ा मैं बड़ा कर देता हूँ। इसी तरीके से अब नीचे वाले जो बाकी के 24 यूनिट है वो हमने सेल करे हैं 1620 पे। Selling price 1620 minus purchasing price है इसका 162 multiply by number of units 24.32, तो ये कैपिटल गेन आ गया 34,000। इसको भी थोड़ा बड़ा कर देते हैं। तो अब जो यहाँ पे कैपिटल गेन आएगा वो ये इन दोनों को ऐड करके आएगा। इन दोनों को ऐड हम करेंगे तो 54,504 कैपिटल गेन आ गया। इसी तरीके से आप जो आठवां महीना है यहाँ पे भी इसी तरीके से कैलकुलेशन होएगी और जो इलेवेंथ मंथ है उसमें भी इसी तरीके से कैलकुलेशन होएगी, क्योंकि इन मंथ्स में जो हमने यूनिट सेल करे हैं उनकी परचेज एनएवी अलग अलग थी। इस तरीके से हमने पूरे 12 महीने का कैपिटल गेन निकाल लिया है। अब ये 12 महीने का जब हमने कैपिटल गेन निकाल लिया इसको सिंपली हमने यहाँ पे ऐड कर दिया है, तो टोटल हमारा कैपिटल गेन हो गया 6,52,000 पूरे साल का। तो ये 6,52,000 में से हमने विड्रॉ कितना किया है उसके लिए 60,000 को मल्टी ऐड कर लेंगे हम 12 महीने से या मल्टीप्लाई कर लेंगे तो सिंपली आ जाएगा 7,20,000। तो 7,20,000 हमने पैसा विड्रॉ किया, उसमें से कैपिटल गेन था 6,52,000। तो यानी दोस्तों हमने 7,20,000 का विड्रॉ किया एक साल में, कैपिटल गेन बना 6.5 लाख रुपए। अब आपको पता है कि 1 लाख रुपए का कैपिटल गेन एक साल में TAX फ्री होता है, क्योंकि ये लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है, हमने 15 साल invest किया है तो 1 लाख का TAX फ्री होता है। जो बाकी का 5,52,000 का अमाउंट बनेगा उस पर हमको सिंपली 10% का TAX देना पड़ेगा। तो 5,52,000 पे आपका 10% का TAX अगर लगाएं तो 55,000 का हमारा TAX बन जाएगा। तो सिंपली इसको 10% से मल्टीप्लाई कर लेंगे 5,52,000 को, तो इतना हमारा TAX बन जाएगा कैपिटल गेन TAX, जो कि हमें अपनी आईटीआर में हमें खुद फाइल करके अपना इनकम TAX देना पड़ेगा। तो ये एक एजम्पशन मैंने लिया था कि इतना इतना एनएवी चल रहा है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे मैं आपको ये भी कहना चाहूँगा हमें इतनी कॉम्प्लिकेटेड कैलकुलेशंस में जाने की ज़रूरत नहीं है। ये तो मैंने समझाने के लिए आपको बताया कि इस तरीके से आप ये कैलकुलेशंस करके अपना कैपिटल गेन निकाल सकते हैं। सिंपली हम जिस भी Mutual Fund में invest कर रहे हैं वहाँ से हमें कैपिटल गेन स्टेटमेंट मिल जाती है, जिसमें हमें पता चल जाता है कि कितना हमारा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ है।
तो फ्रेंड्स, इस Video में हमने देखा कि कैसे हम Excel पे कैलकुलेट कर सकते हैं कि कितना कैपिटल गेन हमें पे करना पड़ेगा अगर हम SWP ले रहे हैं। पहले हमने SIP करी 15 साल, उसके बाद उससे SWP लिया तो कितना कैपिटल गेन हमने पे करना पड़ा हमें, वो हमने देखा। आप खुद भी इसे कैलकुलेट कर सकते हैं या सिंपली आपको Mutual Fund से भी कैपिटल गेन स्टेटमेंट रिपोर्ट मिल जाती है, आप उसके थ्रू भी अपना इनकम TAX फाइल कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, जो TAX की कैलकुलेशन हम देख रहे हैं, ten percent long term capital gain, आने वाले टाइम में वो चेंज भी गवर्नमेंट कर सकती है, तो ये करंट TAX लॉस के हिसाब से ही हम देख रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आज की Video यहीं तक थी। अगर इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you for watching.